उन्नीस सौ तिरानवे में हुए मुंबई कांड से जब पूरा देश तड़प उठा था और हर किसी की जुबान पर dawood को अरेस्ट करने की डिमांड थी, तो उसी दौर में मुंबई underworld में एक नया डॉन उभर कर आया जिसने दावा किया था कि वो dawood ibrahim को पकड़कर भारत ला सकता है। वो ऐसा गैंगस्टर था, कहीं भी कोई भी क्राइम होता, सिर्फ फेमस होने के लिए सबसे पहले उसकी जिम्मेदारी खुद लेता, चाहे वो अपराध किसी ने भी किया हो। जब इस बात पर लोग उसका मजाक उड़ाने लगे तो उसने सच में ही बड़े बिजनेसमैन और फेमस लोगों पर हमले करने शुरू कर दिए और उनसे फिरौती वसूल करने लगा। सलमान खान, अक्षय कुमार, करण जौहर, राकेश रोशन और क्या शाहरुख खान, उसकी धमकी से कोई नहीं बच पाया। अरिजीत सिंह को तो उसने धमकी दी थी, या तो पांच लाख रुपए दे या फिर दो सौ फ्री में कर। उसने शाहरुख खान को करीम मोरानी से कोई भी रिलेशन ना रखने की भी धमकी दी थी। करीम मोरानी शाहरुख खान का बिजनेस पार्टनर है। उसने मुंबई के फेमस वकील माजिद मेनन को भी मारने की कोशिश की थी, लेकिन कामयाब नहीं हो पाया। उस गैंगस्टर का कहना था कि उसके आदमियों ने माजिद मेनन को मारने की कोशिश इसलिए की थी क्योंकि उसके रिलेशन dawood और छोटा शकील से थे। उसने दावा किया था कि मैं उन सभी को खत्म करना चाहता हूं जिनका dawood और छोटा शकील के साथ कोई भी रिलेशन है। वे भारत विरोधी हैं और पाकिस्तानी एजेंसी I S I से जुड़े हुए हैं। उसने टीवी पर एक इंटरव्यू में ये भी दावा किया था कि महेश भट्ट और Bollywood film producer Vassu Bhagnani Dawood Ibrahim के ही आदमी हैं और वे ज्यादा टाइम तक जिंदा नहीं बच सकते। लेकिन उस टाइम के मुंबई पुलिस के crime branch joint commissioner Arup Patnaik ने कहा था, इसके किसी भी दावे में कोई सच्चाई नहीं, ये सिर्फ अपना प्रचार करने की कोशिश कर रहा है। ऐसी हरकतें करके ये बॉलीवुड हस्तियों के दिमाग में अपना डर बनाना चाहता है। ऐसे फेक दावे करके लोगों में दहशत फैलाने वाला ये गैंगस्टर था ravi pujari. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Daya है। स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब जरूर कर लें। ravi pujari एक ऐसा चालाक क्रिमिनल जो रहता था भारत में, लेकिन जब भी फिरौती के लिए किसी को कॉल करता तो अपनी लोकेशन ऑस्ट्रेलिया बताता। ravi pujari भी chhota rajan की तरह पहले डी कंपनी में काम करता था, लेकिन बाद में इसने अलग गैंग चलाना शुरू कर दिया। ravi pujari ने साल उन्नीस सौ नब्बे में मुंबई के अंधेरी इलाके में अपना ठिकाना बनाया। यहीं पर रहते रहते ravi pujari ने अपना एक गैंग बनाया और छोटी मोटी लूट की वारदातों को अंजाम देना शुरू कर दिया। ये लोग ज्यादातर बसों में लूट खसोट करते थे, लेकिन टाइम के साथ इनकी वारदातें कुछ बड़ी होती चली गई। इन्हीं वारदातों के चलते कुछ और क्रिमिनल के साथ ravi pujari की दुश्मनी भी हो गई। इसी दौरान ravi pujari ने अपने एक विरोधी बालाजी साल्टे को मार दिया। इसी हत्या की वजह से ravi pujari पहली बार अंडरवर्ल्ड की नजर में आया। जब Chhota Rajan की नजर उस पर पड़ी तो Chhota Rajan ने उसे अपने साथ मिला लिया। उस टाइम Chhota Rajan छोटे मोटे गैंगस्टर और अपराध करने वाले लोगों पर नजर रखता था और जैसे ही कोई ऐसा क्रिमिनल उसकी नजर में आता था जिसके अंदर बड़े क्राइम करने की क्वालिटी होती थी, तो वो उसे दाऊद गैंग में शामिल कर लेता था। यही वो टाइम था जब ravi pujari ने Chhota Rajan के लिए काम करना शुरू किया था। कुछ ही दिनों में Chhota Rajan ने ravi pujari को एक शार्प शूटर बना दिया। जब dawood ibrahim दुबई में शिफ्ट हुआ तो Chhota Rajan भी कुछ दिन बाद दुबई पहुंच गया। Chhota Rajan के पीछे पीछे ravi pujari भी साल उन्नीस सौ नब्बे आते आते दुबई में शिफ्ट हो गया। Chhota Rajan ने ravi pujari को फिरौती का काम सौंप दिया। ravi pujari इस टाइम तक Chhota Rajan का खास बन गया था, इसलिए मुंबई कांड में दाऊद का नाम आने के बाद जब Chhota Rajan ने डी कंपनी छोड़ी तो ravi pujari भी Chhota Rajan के साथ डी कंपनी से अलग हो गया। साल उन्नीस सौ चौरानवे में Chhota Rajan दुबई छोड़कर मलेशिया पहुंच गया और फिर मलेशिया से बैंकॉक। ravi pujari और गुरु साटम भी Chhota Rajan के साथ ही थे। इन लोगों ने बैंकॉक से अपना फिरौती का धंधा करना शुरू कर दिया। कहा जाता है कि ravi pujari की एक खास बात ये थी कि जब भी वो किसी को फिरौती के लिए कॉल करता था, एक ही बात को दो बार दोहराता था, एक बार हिंदी में और एक बार इंग्लिश में। फिरौती के लिए कॉल पर वो अपना ठिकाना हमेशा ऑस्ट्रेलिया ही बताता था, जबकि उस टाइम ऑस्ट्रेलिया से उसका या उसके गैंग का कोई भी कनेक्शन नहीं था। इनका पूरा धंधा बैंकॉक से ही ऑपरेट होता था, लेकिन जल्दी ही इनके गैंग में फूट पड़ गई। ravi pujari और गुरु साटम Chhota Rajan से अलग हो गए। इनके अलग होने के पीछे ये घटना बताई जाती है कि एक बार ravi pujari और गुरु साटम Chhota Rajan के पास गए और उससे अपनी जरूरत के लिए एक हजार डॉलर मांगे।
लेकिन Chhota Rajan ने इनकी इंसल्ट करते हुए पैसे देने से मना कर दिया। इन दोनों को Chhota Rajan की ये बात बुरी तरह चुभ गई और इन्होंने Chhota Rajan से अलग होकर अपना अलग गैंग बनाने का इरादा बना लिया। इस टाइम तक dawood ibrahim और Chhota Rajan के बीच गैंग वार चल रहा था। dawood की तरफ से छोटा शकील ने मोर्चा संभाल रखा था और छोटा शकील किसी भी तरह Chhota Rajan को ढूंढकर खत्म करना चाहता था, लेकिन उसे Chhota Rajan का ठिकाना नहीं मिल रहा था। उधर Chhota Rajan एक के बाद एक उसके गुर्गों को मार रहा था। Chhota Rajan इस टाइम तक शकील के खास दोस्त सुनील सावंत को भी मरवा चुका था। कहा जाता है कि दो हज़ार में ravi pujari और गुरु साटम दुबई के एक बार में शराब पी रहे थे और नशे में Chhota Rajan को गाली पे गाली दिए जा रहे थे। उस दौरान डी कंपनी के कुछ लोग वहां मौजूद थे जो Chhota Rajan की तलाश में थे। उन्होंने इन लोगों को पहचान लिया और इनसे Chhota Rajan का ठिकाना पूछने लगे। ravi pujari ने इसके बदले अपने हाथों की पांचों उंगलियां उठाकर पांच करोड़ रुपए की डिमांड की। डी कंपनी के गुर्गों ने तुरंत ravi pujari की बात छोटा शकील से करवाई। फिर इसके बाद ravi pujari और गुरु साटम को दुबई के एक शॉपिंग मॉल में ले जाकर साठ हजार दिरहम की शॉपिंग करवाई गई। ravi pujari से Chhota Rajan की लोकेशन मिलते ही छोटा शकील ने Chhota Rajan पर एक बड़ा हमला करने का प्लान बनाया ताकि उसे बचने का मौका ना मिल सके। इस हमले को अंजाम देने के लिए मुंबई से एक शार्प शूटर मुन्ना झिंगड़ा को नेपाल के रास्ते कराची बुलाया गया और उसे पाकिस्तानी नागरिक बनाकर बैंकॉक में Chhota Rajan के पास ही एक फ्लैट किराए पर दिलवाया गया। चौदह सितंबर दो हज़ार की रात लगभग साढ़े नौ बजे मुन्ना झिंगड़ा ने अपने कुछ लोगों के साथ Chhota Rajan के फ्लैट का दरवाजा नॉक किया। Chhota Rajan के खास रोहित वर्मा ने दरवाजा खोला। दरवाजा खुलते ही रोहित, उसकी वाइफ, उसकी बेटी और एक नौकरानी को गोलियों से भून दिया गया। इस हमले में Chhota Rajan को भी गोली लगी, लेकिन वो खिड़की के रास्ते भागने में कामयाब हो गया। Chhota Rajan और dawood के इस गैंग वार की पूरी स्टोरी का एक वीडियो इसी चैनल पर है, जिसे देखकर आप इस पूरी कहानी के बारे में जान सकते हैं। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है।
इसके बाद ravi pujari अफ्रीका के सेनेगल में जाकर बस गया और वहीं से अपना फिरौती का धंधा चलाने लगा। बाद में उसने अपनी पत्नी और बच्चों को भी फर्जी पासपोर्ट के सहारे वहीं पर बुला लिया। इसका निशाना होते थे मुंबई और कर्नाटक के बड़े बिजनेसमैन। ravi pujari वहां से फिरौती के लिए कॉल करता और फिरौती ना देने पर उसके गुर्गे यहां पर उस बिजनेसमैन को डराने के लिए उसके घर या ऑफिस में गोलियां चलवा देते। इस तरह सेनेगल में बैठे बैठे भारत में इसका फिरौती का धंधा चलता रहता। इसी दौरान ravi pujari ने कर्नाटक के किसी रेस्टोरेंट के मालिक को फिरौती के लिए कॉल किया, लेकिन उस रेस्टोरेंट में किसी पुलिस ऑफिसर की पार्टनरशिप थी। अब उस पुलिस ऑफिसर ने उसकी लोकेशन को ट्रेस करवाया तो पता चला ravi pujari ऑस्ट्रेलिया में नहीं बल्कि अफ्रीका के सेनेगल में है। इसके बाद अफ्रीका में इंडियन एम्बेसी में कांटेक्ट कर बताया गया कि भारत का मोस्ट वांटेड ravi pujari नाम और पहचान बदलकर वहां रह रहा है। वहां इसने अपनी अलग ही पहचान बना रखी थी। वहां पर ravi pujari एंथोनी फर्नांडिस के नाम से रहता था। ravi pujari लगभग पंद्रह साल से फरार था। वो अफ्रीका के सेनेगल में एक सोशल वर्कर बनकर रहता था। उसने सेनेगल के उन ग्रामीण इलाकों में पीने के लिए साफ पानी का अरेंजमेंट भी किया जहां पर जल संकट था। वहां के लोकल न्यूज़पेपर्स में ravi pujari के सोशल वर्क की कई खबरें भी छप चुकी हैं। इसके अलावा साथ में एक रेस्टोरेंट भी चलाता था। इक्कीस जनवरी साल दो हज़ार उन्नीस को ravi pujari को अफ्रीकी देश सेनेगल में एक हेयर सैलून से अरेस्ट किया गया। उसके पास बुर्किना फासो का पासपोर्ट था जो दस जुलाई दो हज़ार तेरह को इशू किया गया था और इस पासपोर्ट की मान्यता आठ जुलाई दो हज़ार तेईस तक थी। पासपोर्ट के हिसाब से वो सेनेगल में एक कमर्शियल एजेंट बना हुआ था। जैसे ही भारत में ये खबर आई कि ravi pujari अफ्रीका में अरेस्ट किया गया है तो मुंबई पुलिस उसके प्रत्यर्पण की तैयारी करने लगी, लेकिन इसी दौरान उसे सेनेगल में जमानत मिल गई और वो फिर से फरार हो गया। इसके बाद फरवरी दो हज़ार बीस में साउथ अफ्रीकन सेनेगल पुलिस के ज्वाइंट ऑपरेशन में उसे दोबारा अरेस्ट किया गया। भारत की तरफ से कर्नाटक पुलिस और रॉ ऑफिसर सेनेगल से उसकी प्रत्यर्पण की तैयारी में लग गए और उसी महीने उसे अफ्रीका से प्रत्यार्पित कर भारत लाया गया। ravi pujari पर फिरौती, हत्या, ब्लैकमेलिंग और धोखाधड़ी के मिलाकर दो सौ से अधिक मामले दर्ज थे, जिनमें से नब्बे केस कर्नाटक के थे। सबसे ज्यादा केस कर्नाटक में होने की वजह से ravi pujari की कस्टडी कर्नाटक पुलिस को मिली। इसके बाद फरवरी दो हज़ार इक्कीस में मुंबई पुलिस ने ravi pujari को साल दो हज़ार सोलह के गजाली होटल फायरिंग केस में अपनी कस्टडी में ले लिया। उसके क्राइम ग्राफ को देखते हुए मुंबई पुलिस ने उसके खिलाफ मकोका भी लगाया हुआ था। अगर ravi pujari की पर्सनल लाइफ की बात करें तो ravi pujari का जन्म कर्नाटक के बेंगलुरु के नजदीक मालपे में हुआ था। उसके पिता का नाम सूर्य पुजारी था और वे एक शिपिंग कंपनी में काम करते थे। उसकी मां एक हाउसवाइफ थी। ravi pujari के बारे में कहा जाता है कि उसका मन पढ़ाई में नहीं लगता था, इसलिए उसे स्कूल से निकाल दिया गया था। लेकिन इसके बावजूद ravi pujari को तीन तीन लैंग्वेज का नॉलेज है। आज के टाइम में ravi pujari के पिता इस दुनिया में नहीं है। उसकी माँ और बहनें दिल्ली में रहते हैं। वैसे तो ravi pujari का जन्म साउथ इंडिया में हुआ था, लेकिन उसका पूरा बचपन मुंबई में ही बीता था। उसके तीन बच्चे हैं, दो बेटियां और एक बेटा। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। उम्मीद करता हूं वीडियो और इसमें दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।